Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आपने मेरे थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज का वीडियो हमारा किस टॉपिक पे होने वाला है। दोस्तों, आज जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ वह हमारे रोज के कामों को बहुत ही इजी बनाता है। देखिए दोस्तों, वो प्रोडक्ट है हमारा ये Ganesh Chopper. दोस्तों, मैं इस प्रोडक्ट के बारे में क्या बताऊं, ये प्रोडक्ट एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है जो हमारे डेली यूज़ के काम को बहुत ही इजी बनाता है। देखिए, पहले तो मैं इसके आपको बता देती हूँ कि इसकी एम आर पी प्राइस क्या है, इसकी साइज़ क्या है और ये देखने में क्या है। उसके बाद ही मैं इसकी फीचर्स के बारे में आपको बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड, ये यहाँ पर लिखा हुआ है Ganesh Chopper. ये आपकी इसकी M R P price six twenty one है, बट आप अगर इसे ऑनलाइन परचेस करते हैं तो ये हमें ओनली one hundred twenty, one hundred forty या इससे भी बहुत कम प्राइस में कभी कभी हमें रिसीव हो जाता है। जब गाइस आपका फ्लिपकार्ट, अमेजन पे बहुत अच्छी अच्छी डील चलती है तब आप उससे परचेस करेंगे तो आपको बहुत ही कम प्राइस में ये रिसीव हो जाएगा। I think ninety eight, hundred, one hundred five इस रुपीस में ये हमें रिसीव हो जाता है। बट फ्रेंड, अगर आप इसे ऑफलाइन लेंगे या कहीं किसी मार्केट से लेंगे तो ये आपको four hundred, four hundred fifty something इस तरह कुछ अमाउंट में रिसीव होगा। बट आप ऑनलाइन लीजिए तो ये बहुत ही कम प्राइस में आपको रिसीव होता है। और दोस्तों, मैं आपको बता देती हूँ कि इसकी साइज़ क्या है। देखिए, जब आप ऑनलाइन लेंगे तो आपको बहुत तरह की चॉपर दिखाएंगे, गणेश में ही बहुत सारा चॉपर आपको दिखाया जाएगा, बट वहाँ पर साइज भी अलग अलग होती है। इसकी size seven twenty five M L है, जो बहुत ही अच्छी साइज है। ना ही ये ज़्यादा बिग है और ना ज़्यादा ये स्मॉल है। ये एकदम मीडियम साइज वाली जो होती है वो है, ये साइज एकदम परफेक्ट साइज है। मुझे तो ये साइज बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए मैं आपको इसके अंदर से दिखाती हूँ कि ये में कैसा है। देखिए, ये कुछ इस तरह का है फ्रेंड। हमें ऊपर में कुछ इस तरह की लीड मिलती है, यहाँ पर कुछ इस तरह का ब्लेड मिलता है। ये देखिए, इसमें हमें फोर ब्लेड मिलती है। नीचे में ये हमें स्क्रिपर ब्लेड मिलता है और ये थ्री जो है वो आपका स्टेनलेस स्टील वाली ब्लेड है। ये देखिए, ये यहाँ पर इस तरह कुछ फिट होता है। यहाँ पर ये जो आपका बना हुआ है इसमें आपको इस तरह करके इसे फिट करना होता है। इस तरह फिट करने के बाद देखिए, यहाँ पर ऊपर में जो एक होल बना हुआ है उसे आपको क्या है, इसको उस होल के अंदर फिट करना होगा। इस तरह आप फिट करिए तभी जाकर फिर ये इस तरह कर कर आप जब इसे करेंगे तो ये आपका वर्क करेगा। आप इसमें बहुत ही अच्छे तरह से अपनी सब्जियों को चॉप कर सकते हैं। इसमें आप ओनियन, गार्लिक का पेस्ट बना सकते हैं। आप इसमें टोमेटो, नट्स, वेजिटेबल्स जो चाहें वो चॉप कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें आप ज़्यादा ज़्यादा वेजिटेबल्स या ज़्यादा कुछ भी चीज़ डालकर पुल मत करिए। अगर आप उस टाइम पुल करेंगे तो ये क्या होगा कि ब्लेड में अगर आप कुछ ज़्यादा टोमेटो मानिए मानिए मैम आपको सपोज मानिए ये मेरा वन टमाटो, अगर आप वन टमाटो इसमें डाल के चॉप करेंगे तो बहुत अच्छे से होगा। लेकिन अगर आप एक साथ सोचेंगे कि मैं तीन चार टोमेटो डाल दूं, बहुत ज़्यादा अमाउंट में अगर आप इसमें चीज़ डालकर पुल करेंगे तो ये ब्लेड में फंस फंस के जाएगा और आपका पुल होने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी होगी आपको। तो आपको लगेगा कि मेरा ये चॉपर अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, बट इसे बस आपको अच्छे से हैंडल करने का आपको बस बस आपको ज़रूरत है। आप क्या करिए, इसमें पहले एक टमाटो डालिए, फिर इसे चॉप करिए, फिर आप दूसरा टमाटो दीजिए, फिर चॉप करिए, और फिर इसमें चाहे तो गार्लिक डालकर आप एक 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 डाल के इसमें पेस्ट बनाइए तो बहुत ही अच्छी तरह से इसमें पेस्ट बन जाती है। मैं आपको दिखा दूंगी कि कैसे आप इसमें वेजिटेबल्स को चॉप करेंगे। चलिए देखते हैं किस तरह वेजिटेबल्स इसमें चॉप होते हैं।
तो देखा ना दोस्तों, ये हमारे डेली के कामों को कितना इजी बनाता है। तो कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपकी थोड़ी थोड़ी हेल्प हुई होगी। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद जो वहाँ पर बेल आइकन है उसको आप क्लिक करके ऑल का पर आप क्लिक कर दीजिए, तभी आपको मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिलेगी, वरना आपको मेरी वीडियो की और नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। तो और आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। तो thank you friend.